नमस्कार आप देख रहे हैं पंजाब केसरी मैं आपके साथ हूं जोती सर्मा बिहार के मुख्यमंदरी नितीज कुमार गाया के बोध गाया पहुंचे सबसे पहले उन्हें गाया एरपोर्ट से बायरोड करिसुरक्षा के बीच बोध गाया के सित तिबती मनिस्ट्री में लाया गया आपको बता दे कि नितीज कुमार इंडिया गठवंदन की दिल्ली में बैठर कर डायरेक्ट गाया एरपोर्ट पर उत्रे उन्हें करिश सुरक्षा के बीच तिबती धर्म गुरु दलाई लामा से मिलने बोध गाया के तिबती मौनेस्ट्री मिलाया गया जहां दलाई लामा स मुलाकात करने के बाद विश्व प्रसिध महा बोधी मंदर में पूजा अर्चना किया इस बीच गाया जलादिकारी डॉक्टर त्याग रंजन एसेसम वर्य पुलिस अधिक्षक आसीस भारती और सिटी एसपी हिमानसु सहित तमाम पुलिस पदाधिकारी अनेक काफिले में मौजूद थे नितीज कुमार का बोधवया में आगमन को लेकर काफी सुरक्षा व्यवस्था हर्चौक चौराहे पर पुलिस बल की तरनाती देखी गए इस संबंध में बिहार के एक रिशी मंतरी कुमार सरवजीत ने क्या कुछ कहा आए चानते हैं आप जी में कहा जीए आप हमारे भाई समान हो देश और दुनिया में सुखसांती बना रहे यहीं आपस में दोनों के बिचार विमर्श हुए और दलाई लामा जी ने मुखमंत्री जी को लंबी आयू की कामना किया और मुखमंत्री जी ने भी कहा कि दलाई लामा जो धर्म गुरू दलाई लामा है इनकी भी जो है लंबी आयू रहे असिर बाद उन्होंने प्रवंड किया और आप समझे सकते हैं कि अब धर्मगृ दलाई लामा से कोई वेक्ती मिले तो बिना असिरवाद दिये हो तो रहते नहीं है तो बिहार के मुखिए ही थे तो दलाई लामा जी ने असिर बाद दिया है कि आपके रहते देश में और बिहार में किशी परकार का फसाद नहीं हो यहां के लोग सुख और सांती से रहें यही मानिये धर्म गुरु दलाई लामा जी ने संदेश दिया हलांके आपको बता दे कि उनके साथ यप्टिसीयम तेजस्वी यादों भी आना चाहते थे लेकिन वह किसी कारण बस बोधगाया नहीं पहुँच सके नितीश कुमार धर्म गुरु दलाई लामा से मुलाकात की बाद देश मी अमन चैन शांती की कामना की उनके अश्यरवाद लिया बोधगाया ग्यान और शांती की धर्ती बोधगाया हमेशा देश दुनिया को अमन चैन शांती का संदेश देने का काम किया है नितीश कुमार उनके आशिरवाद लिये और बाद में विश्वत धरोहर महा बोधी मंदन में पहुंचकर पोजा आरचना की